हेलो फ्रेंड्स, Minta Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ न्यू ईयर की पार्टी के लिए केक बना रही हूँ। आज मैं केवल सूजी से केक बनाऊंगी, कोई झंझट नहीं, कोई तामझाम नहीं और बहुत जल्दी बन जाएगा। केवल 10 मिनट में हमारा केक बनकर रेडी हो जाएगा। जिसे बनाने के लिए हमने लिया है इनो, सूजी, तेल, दही, दूध, चीनी, काजू, बादाम, tutti frutti. अब हम केक बनाना शुरू करेंगे। इसे बनाने में बिल्कुल पाँच मिनट लगेंगे। हमने लिया है मिक्सी का जार, उसमें डाल लेंगे सूजी। हमने एक कटोरी सूजी ली है और उससे आधा एक छोटी कटोरी चीनी ली है। सूजी से आधा हमने दही लिया है। सब चीज़ हमने माप करके ली है अच्छे से। उतना ही तेल लिया जितना दही लिया था। इससे हमारा केक और सॉफ्ट फ्लफी बनेगा। और हमने दूध लिया है। इसका हमें एक बैटर बनाना है, सबको एक साथ अच्छे से मिला करके। जब हमारा बैटर अच्छे से बन जाएगा उसके बाद इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अभी थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, अगर आपको तो थोड़ा सा इसमें दूध डाल लें। हमने दो चम्मच दूध डाला है और इसे अच्छे से मिला देंगे। अब लेंगे एक कुकर। कुकर की जो सीटी होती है उसे हम निकाल लेंगे। कुकर में डालेंगे हम नमक। ये नमक है जिसे हम बेक करते हैं, हर बार इसी नमक को हम रख देते हैं। ये जाली रखेंगे, ये जाली तो सबके पास होती है, अगर ना हो आपके पास तो इसमें कटोरी लगा दें। और कुकर को हम गर्म होने के लिए रख देंगे दस मिनट के लिए। तब तक हम एक बड़ा कटोरा लेंगे। अगर आपके पास बेक करने वाला प्लेट है, केक बेक करने वाली, तो उसी से बना लें। हमारे पास नहीं है इसलिए आज हम कटोरा से बना रहे हैं। उसमें अच्छे से हम तेल लगा देंगे, क्योंकि बच्चे जिद कर रहे थे केक खाने के लिए, इसलिए अब मैं बना रही हूँ। मुझसे जैसा भी बनेगा मैं बना लूँगी। अब हम बटर पेपर लेंगे, इससे केक निकालने में आसानी होगी। अगर आपके पास ना हो तो उसकी ज़रूरत नहीं है, वो केक ऐसे ही निकल आएगा। अब हम बैटर में डाल देंगे इलायची। आप चाहें तो पीसते समय, इसका बैटर बनाते समय ही डाल देते। अब tutti frutti डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। देखो बैटर ऐसा कुछ होना चाहिए, ज़्यादा ना पतला हो ना ज़्यादा गाढ़ा हो। कैसे गिराओ तो एक साथ अच्छे से मिल जाए। अब इसमें हम इनो डाल देंगे। अगर आप इनो नहीं डालना चाहते इसमें Baking soda और Baking powder डालें, दोनों ही डालना पड़ेगा, जिससे हमारा केक और भी फ्लफी सॉफ्ट बने। अब इसे हम मिला करके डायरेक्ट जो कटोरा लिया था बनाने के लिए उसमें भर देंगे।
केक बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, केवल दस मिनट में हमारा केक बन जाएगा। बेक करने में टाइम लगता है, चालीस से पचास मिनट तक लगेगा आपको। बीच में एक बार भी आप चेक करना, बार बार नहीं उसे खोलना। अब हम जो काजू बादाम लिए थे उन्हें हमने बारीक काट लिया है, ऊपर से सजा देंगे और tutti fruti भी ऊपर से डाल देंगे। अब हम इसे कुकर में रख देंगे। देखो हमारा कुकर भी गर्म हो गया है, दस मिनट हो गए हैं। अब उसी में रख देंगे केक को और इसे चालीस से पचास मिनट तक हम बेक करेंगे। जब चालीस मिनट हो जाएँगे उसके बाद इसे हम चेक करेंगे। जब या कोई चाकू या आप नाइफ या चम्मच से चेक करें, हमने टूथपिक से किया है, जिसको हमारा कटोरा स्टील का है इसलिए वो अंदर से पीछे से जल गया है नीचे से। इसे धोने में थोड़ा टाइम भी लगेगा। केक भी हमारा आसानी से निकल आएगा। देखो कितनी जल्दी निकल आया है और कितना अच्छा पका है। ये जो हमने बटर पेपर लगाया है वो है। देखो कितना ज़्यादा सॉफ्ट हमारा केक बना है। अब आपको क्रीम वाला केक बाज़ार से लाने की ज़रूरत नहीं है। वो केक ठंडी में आपको नुकसान भी करेगा आपके बच्चों को, इसलिए आप घर पर बनाइए suji ka cake. ये घर पर बनेगा और आपको नुकसान भी नहीं करेगा ठंडियों में, क्योंकि उस केक से सर्दी होने का डर रहता है। लो हमारा केक कितना सॉफ्ट फ्लफी बनकर रेडी।